हेलो एवरीवन, अब हम काबुलीवाला का अंतिम भाग यानी कि भाग पाँच सुनेंगे। इससे पहले के सारे पार्ट्स का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर किया है। अगर आप सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाकर वहाँ से सुन सकते हैं। चौथे पार्ट के लास्ट में हमने देखा था कि काबुलीवाला मिनी से मिलने की इच्छा ज़ाहिर करता है और लेखक उसे मिलाने से मना कर देता है। अब हम उसके आगे सुनेंगे। काबुलीवाला पास आकर बोला, ये अंगूर और कुछ किशमिश बादाम बच्ची के लिए लाया था, उसको दे दीजिएगा। मैंने उसके हाथ से सामान लेकर पैसे देने चाहे, लेकिन उसने मेरे हाथ को थामते हुए कहा, आपकी बहुत मेहरबानी है बाबू साहब, हमेशा याद रहेगी, पैसा रहने दीजिए। तनिक रुककर फिर बोला, बाबू साहब, आपकी जैसी मेरी भी देश में एक बच्ची है, उसकी याद कर आपकी बच्ची के लिए थोड़ी सी मेवा हाथ में ले आया करता हूँ, मैं यह सौदा बेचने नहीं आता। कहते हुए उसने ढीले ढीले कुर्ते के अंदर हाथ डालकर छाती के पास से एक मैला कुचैला मुड़ा हुआ कागज़ का टुकड़ा निकाला और बड़े जतन से उसकी चारों तह खोलकर दोनों हाथों से उसे फैलाकर मेरी मेज़ पर रख दिया। देखा कि कागज़ के उस टुकड़े पर एक नन्हे से हाथ के छोटे से पंजे की छाप है। फोटो नहीं, तेल चित्र नहीं, हाथ में थोड़ी सी कालिख लगाकर कागज़ के ऊपर उसी का निशान ले लिया गया है। अपनी बेटी के इस स्मृति पत्र को छाती से लगाकर रहमत रहमत हर वर्ष कलकत्ता की गली कूचों में सौदा बेचने के लिए आता है और तब वह कालिक चित्र मानो उसकी बच्ची के हाथ का कोमल स्पर्श उसके बिछड़े हुए विशाल वक्ष स्थल में अमृत उड़ेलता रहता है। देखकर मेरी आंखें भर आईं और मैं इस बात को बिल्कुल ही भूल गया कि वह एक मामूली काबुली मेवा वाला है। मैं एक उच्च वंश का रईस हूँ। तब मैंने, तब मुझे ऐसा लगा कि जो वह है वही मैं हूँ। वह भी एक बाप है और मैं भी। उसकी पर्वतवासिनी छोटी बच्ची की निशानी मेरी ही मिनी की याद दिलाती है। मैंने तत्काल ही मिनी को बाहर बुलवाया। हालांकि इस पर अंदर घर में आपत्ति की गई, पर मैंने उस पर कुछ भी ध्यान नहीं दिया। विवाह के वस्त्रों और अलंकारों में लिपटी हुई बेचारी मिनी मारे लज्जा के सिकुड़ी हुई सी मेरे पास आकर खड़ी हो गई। उस अवस्था में देखकर रहमत काबुल पहले तो सकपका गया, उससे पहले जैसी बातचीत न करते बना। बाद में हंसते हुए बोला, लल्ली सास के घर जा रही है क्या?
मिनी अब सास का अर्थ समझने लगी थी, अतः अब उससे पहले की तरह उत्तर देते न बना। रहमत की बात सुनकर मारे लज्जा के उसके कपोल लाल सुर्ख हो गए। उसने मुंह को फेर लिया। मुझे उस दिन की याद आई जबकि रहमत के साथ मिनी का प्रथम परिचय हुआ था। मन में एक पीड़ा की लहर दौड़ गई। मिनी के चले जाने के बाद एक गहरी सांस लेकर रहमत फर्श पर बैठ गया। शायद उसकी समझ में यह बात एकाएक साफ हो गई कि उसकी बेटी भी इतने दिनों में बड़ी हो गई होगी और उसके साथ भी उसे अब फिर से नई जान पहचान करनी पड़ेगी। संभवतः वह उसे पहले जैसी नहीं पाएगा। इन आठ वर्षों में उसका क्या हुआ होगा कौन जाने। सवेरे के समय शरद की स्निग्ध सूर्य किरणों में शहनाई बजने लगी और रहमत कलकत्ता की एक गली के भीतर बैठा हुआ अफगानिस्तान के मेरु पर्वत का दृश्य देखने लगा। मैंने एक नोट निकालकर उसके हाथ में दिया और कहा, रहमत, तुम देश चले जाओ अपनी लड़की के पास। तुम दोनों के मिलन सुख से मेरी मिनी सुख पाएगी। रहमत को रुपए देने के बाद विवाह के हिसाब में से मुझे उत्सव समारोह के एक दो अंग छांट कर काटने पड़े। जैसी मन में थी वैसी रोशनी नहीं करा सका। अंग्रेजी बाजा भी नहीं आया। घर में औरतें बड़ी बिगड़ने लगी। सब कुछ हुआ, फिर भी मेरा विचार है कि आज एक अपूर्व ज्योत्सना से हमारा शुभ समारोह उज्जवल हो उठा। तो फ्रेंड्स, ये कहानी बस यहीं तक थी। अब इस कहानी के सारे पार्ट्स कंप्लीट हो चुके हैं, ये कहानी ख़त्म हो चुकी है, लेकिन मैं और बहुत सारी कहानियाँ लेकर आना चाहती हूँ। अगर आपके लिए कोई ख़ास कहानी है जिसमें जो आपको हेल्पफुल है, आपके बच्चे के लिए हेल्पफुल है या आपका कुछ मन है, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मैं उस उस विषय पर कहानी लेकर आने की ज़रूर कोशिश करूँगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। Thanks for watching. Bye bye.